जय हिंद दोस्तों, एक प्रश्न जो सभी बच्चा पूछ रहा है कि सर जो बिहार 7th phase teacher बहाली आ रही है, क्या उसके लिए CTET पास करना होगा क्या सर? पूरी जानकारी दे दीजिए, चूंकि मार्केट में पूरा अफवाह फैल रखा है, है ना, बच्चे काफी भयभीत हैं। आप सभी लोग पूरी सटीक जानकारी हमसे चाहते थे और सैकड़ों बच्चों का कॉल और मैसेज लास्ट पंद्रह दिनों से आ रहा था, तो अब मैं जाकर के आप सबके इतने सारे रिक्वेस्ट पर मैं ये वीडियो बना रहा हूं और इतना लेट बनाने के लिए क्षमा चाहता हूं आप सभी को। देखिए, सबसे पहला क्या क्या चीज हम लोग यहां पर डिस्कस करेंगे, एक तो बिहार 7th phase teacher बहाली जो है दो हज़ार तेईस, क्या ये सिर्फ अफवाह है या सच में वैकेंसी आने वाली है, उसको देखेंगे। साथ ही साथ CTET पास करना होगा क्या, क्या इसके लिए आपको बीएड करना होगा, क्या डीएलएड करना होगा, डीएलएड वाले हैं तो क्या दिक्कत है, बीएड वाले हैं तो क्या दिक्कत है, क्या CTET पास किए बिना नहीं बैठ सकते हैं इस एग्जामिनेशन में, क्या बीपीएससी करना होगा, क्या बीपीएससी की तैयारी करनी होगी टीचर बनने के लिए, ये सारी चीजें देखेंगे। साथ ही साथ फॉर्म कब आएगा, है ना, क्या लगता है कब तक फॉर्म आने का अनुमान होगा, सैलरी कितना होगा सर, अगर बीपीएससी के द्वारा इतना पढ़ के इतनी मेहनत करके अगर टीचर बनते हैं तो सैलरी कहां तक हमारी जाएगी, कौन कौन दे सकता है इस एग्जामिनेशन को, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और एग्जाम पैटर्न और सिलेबस हमारा क्या हो सकता है, नई सिलेबस क्या हो सकती है उसको देखेंगे। और साथ ही साथ नई बहाली जो दो हज़ार तेईस है इसके बारे में भी यहां पर डिस्कस करेंगे। और एक फ्री टेलीग्राम ग्रुप जहां पर आप सभी लोग इकट्ठा होकर के तैयारी कर सकोगे और जो भी स्टडी मटेरियल होगा फ्री ऑफ कॉस्ट आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करेंगे आपको, उसको कैसे ज्वाइन करना और कैसे आपको तैयारी करनी है अभी से ही, क्या टिप्स एंड ट्रिक्स आपके लिए होना चाहिए, वो सारी चीजें अगले दस मिनट के अंदर में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप टीचर बनना चाहते हो, बीएड डीएलएड में एडमिशन ले रखा या लेने वाले हो, तो आप जो है इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। सबसे पहला प्रश्न, क्या सर ये बिहार टीचर जो बनने वाला, बिहार से टीचर कैसे बने? तो देखिए, सबसे आसान तरीका मैं लिख लिख करके आपको बताऊंगा, समय लगेगा माफ करना, लेकिन अंत तक देखना आप। देखो, अगर आपको टीचर बनना है तो बिहार से टीचर कैसे बने, यही तो प्रश्न है ना। बिहार से अगर स्पेशली टीचर बनना है, बिहार से अगर आपको टीचर बनना है, टीचर आ, कैसे बने, है ना, यही प्रश्न है हमारा, बिहार से टीचर कैसे बने। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले एक चीज करना होगा आपको। देखो, टेंथ सभी लोग पास करते हैं, फिर आप ट्वेल्थ पास कर लेते हो। ट्वेल्थ पास करने के बाद आपके पास दो चीजें रहती है, दो प्रोसेस रहता है। एक तो आप ट्वेल्थ के बाद डायरेक्ट जो है चार वर्ष बीएड कर लो, चार वर्ष बीएड कर लो, आप चार वर्ष बीएड कर लो, है ना, ट्वेल्थ के बाद चार वर्ष बीएड कर लो, या फिर ट्वेल्थ के बाद आप डायरेक्ट जो है ये नहीं करना चाहते हो तो आप डीएलएड कर लो, है ना, डीएलएड कर लो। कल तक डीएलएड चल रही थी, है ना, बिहार के अंदर में अभी भी डीएलएड चल रही है, तो ये चीजें कर सकते हैं। ट्वेल्थ के बाद आप डीएलएड कर लेते हो या चार वर्ष बीएड कर लेते हो, ठीक है। इसके बाद ट्वेल्थ के बाद या नहीं तो आप क्या कर लेते हो, ग्रेजुएशन कर लेते हो। किसी भी सब्जेक्ट में आपने ग्रेजुएशन कर लिया, यहां पर बीए, बीएससी, बीटेक कुछ भी कर रखा है, ठीक है। अगर आपने ट्वेल्थ के बाद डीएलएड कर लिया, चार वर्ष बीएड कर लिया, इस कंडीशन में चलो बहुत अच्छी बात है। अगर आपने ग्रेजुएशन किया तो आपको एक और स्टेप बढ़ना होगा, यहां से आपको बीएड करना होगा, दो वर्ष बीएड करना होगा। बीएड कर लिया आपने तो अब देखो कंडीशन हमारे पास क्या क्या हो गया, गौर से देखना, यहां पर थोड़ा सा मैं समय लूंगा आपका। देखो डीएलएड आपने कर लिया, आपने चार वर्ष, किसी ने चार वर्ष बीएड कर लिया, किसी ने दो वर्ष बीएड कर लिया, ये क्या भैया दो वर्षीय बीएड है, दो वर्षीय बीएड ये कर लिया आपने, ठीक है। यानी अब आप ट्रेंड हो चुके हो, ट्रेंड टीचर बनने हो, के लिए हो, ट्रेनिंग आपकी कंप्लीट हो चुकी है। डीएलएड दो वर्ष कर लिया, चार वर्ष बीएड कर लिया, या फिर बीएड दो वर्ष कर लिया, कुछ ना कुछ आपने कर लिया। ट्वेल्थ के बाद इधर चले गए आप, तो ट्वेल्थ के जस्ट बाद इधर गए तो ये दोनों में से कोई एक कोर्स कर लिया। ट्वेल्थ के बाद इधर आए तो ग्रेजुएशन करने के बाद आपने दो वर्ष बीएड कर लिया। यहां तक करने के बाद जो नई नियम कहती है उसके हिसाब से उसके बाद आपको एक और एग्जाम पास करना है जो आप सभी लोग दोगे, उस एग्जाम का नाम है सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है, CTET आपको देना होगा। अब देखो जिन्होंने बिहार टीटी पहले दे रखा है उनको CTET नहीं देना होगा, लेकिन जिन्होंने बिल्कुल जो नए लोग हैं, जो इससे पहले टीटी नहीं दिया था, है ना, जो पांच छह साल पहले टीटी हुआ था वो नहीं दिया था आपने, तो आप जो है CTET कर लो सीधा सीधा। CTET में पेपर वन पेपर टू दोनों है। आप कहोगे सर जी कि पेपर वन करें कि पेपर टू करें, तो देखो पेपर वन और पेपर टू कौन कौन कर सकते हैं। पहली बात तो अगर आप डीएलएड किए हुए हो और डीएलएड किए हुए हो और आपने अगर ग्रेजुएशन कर रखा है, डीएलएड ट्वेल्थ लेवल पर होता है, आपने अगर साथ में ग्रेजुएशन किया हुआ है, यानी डीएलएड प्लस ग्रेजुएशन, देखो सबके लिए बात करेंगे तो थोड़ी वीडियो लंबी होगी लेकिन कंफ्यूजन दूर होगा। डीएलएड किया हुआ है और साथ ही साथ अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप जो है पेपर वन भी आप दे सकते हो CTET का और पेपर टू भी दे सकते हो। लेकिन सिर्फ ट्वेल्थ के बाद डीएलएड कर लिया और डीएलएड के बाद CTET दे रहे हो, यानी ग्रेजुएशन नहीं हुआ है, तो इस कंडीशन में पेपर वन ही CTET का आप दे सकते हो, ठीक है। वन टू फाइव का ही टीचर बन सकते हो। अगर वन टू एट बनना है तो आपको ट्वेल्थ के बाद डीएलएड कर लेना। डीएलएड अगर आपकी चल रही है तो आप इग्नू वगैरह से कहीं से आप सेम सब्जेक्ट में जो है आप क्या करो, बीएड भी कर लो, यानी ग्रेजुएशन भी कर लो, तो फिर आप जो है पेपर वन पेपर टू भी पास होने के बाद, ये ग्रेजुएशन पास होने के बाद पेपर वन पेपर टू भी आप भर सकते हो, ठीक है। चार वर्ष बीएड हो कोई दिक्कत नहीं, आपका ऐसे ही ग्रेजुएशन हो गया, ग्रेजुएशन और बीएड साथ साथ हो गया, बीएससी बीएड या बीए बीएड आपका हो चुका है, तो आप जो है डायरेक्ट CTET का पेपर वन पेपर टू दोनों भर सकते हो। और दो वर्ष बीएड के हो यानी आप ऑलरेडी पहले से ग्रेजुएशन पास हो, तो यानी पेपर वन पेपर टू भर सकते हो। यहां तक CTET अगर पास कर लिए, अब सवाल उठता है कि CTET में क्या अच्छे नंबर से पास करना जरूरी है? बहुत जरूरी है अच्छे नंबर से पास करना, क्योंकि बीपीएससी जो एग्जाम लेगी ना आपकी, वो आपको यही सारे नंबर जोड़ करके फिर वो कट ऑफ जारी करेगी। आपसे जब फॉर्म लेगी ना, हर चीज पूछेगी, आपने CTET में कितना लाया, आपका ट्वेल्थ में कितना है, टेंथ में कितना है, ग्रेजुएशन में कितना है, और जो बीपीएससी में मार्क्स आएगा वो सबको मिला करके फिर वो लिस्ट जारी करेगी। अगर सिर्फ बीपीएससी के नंबर को ही वो जोड़ेगी तो कल से टीटी और ये जो बीएड वाली जितनी भी ट्रेनिंग वाली कोर्सेस है, कोई बच्चा इस पर ध्यान नहीं देगा, सिर्फ पास करके बच्चे आएंगे, क्योंकि उसको पता है अगली लड़ाई हमारी बीपीएससी से है, क्यों ना हम बीएड में रह करके बीपीएससी की ही तैयारी करें, टीटी की तैयारी करें।
और तो इस चीज को रोकने के लिए कि आप अच्छे से ट्रेनिंग कर सको, इसके नंबर हमेशा से जुड़ते रहेंगे। अगर बीपीएससी एग्जाम लोगी तब भी जुड़ेगा, अगर कल चल के यूपीएससी लेगी तो तब भी जुड़ेगा। मैं ऐसे ही जस्ट कह रहा हूं आपको, ठीक है। ये नंबर हमेशा जुड़ेगा। तो यहां पर जो भी आप पढ़ रहे हो, जिस भी जगह पर हो, वहां पर अच्छे से पढ़ो, 85 90% है ना, इस तरह के नंबर आप लेके आते रहो। 85, 87, 90 जितना ला सकते हो उतना लाओ, हर जगह पेपर में भर भर के नंबर लाओ आप, आगे यही नंबर आपको काम देगा। यहां तक क्लियर हो गया। जब आप CTET दे दोगे गुरुजी, तो CTET देने के बाद अब देखो कहानी यहां से शुरू होती है। आपने CTET दे दिया, कहोगे हां सर हमने CTET, चलो पेपर वन पेपर टू जो भी आपको बनना है पास कर गए। अब आती है यहां पर बीपीएससी, तो इस जगह से आपकी बीपीएससी जो टीईटी होगी वो आपको पास करना पड़ेगा। क्या गुरुजी इसको पास करना बहुत कठिन है? क्या हमको इसको पास करने का मतलब क्या है गुरुजी? इसको पास करने का मतलब क्या है जल्दी से बताइए। क्या गुरुजी इसको पास करने का मतलब यह है, सॉरी यहां पर आ जाते हैं हम लोग, हाँ इसको पास करने का मतलब गुरुजी क्या है, बैकग्राउंड चेंज करते हैं एक सेकंड, चलिए हाँ, इसको पास करने का मतलब क्या है गुरुजी, बीपीएससी टीईटी को पास करने का मतलब क्या इसको पास करना उतना ही आसान है जितना आपको एसडीएम बनना है, जितना आपको यहां पर जो है जो कंबाइंड एंट्रेंस टेस्ट होती है उस उस लेवल का होगा? बिल्कुल नहीं होगा। आपको जो CTET का आपने एग्जाम दिया है बिल्कुल CTET लेवल का पेपर होगा, CTET से थोड़ा सा प्लस होगा, CTET लेवल का ही होगा बिल्कुल। CTET का लेवल क्या इतना आसान लगता है आपको? CTET का लेवल लेवल ऑलरेडी बहुत कठिन है, तो ये बिल्कुल CTET के लेवल का ही पेपर यहां पर देखने को मिलेगा। तो आप लोग जो एक डर रहे हो ना कि बीपीएससी ये करेगी वो करेगी, कुछ नहीं करेगी बीपीएससी। जो पेडागोजी आपने पढ़ा ग्रेजुएशन बीएड में या डीएलएड में, वही पेडागोजी आपने CTET में थोड़ा अपर लेवल का पढ़ा, वही पेडागोजी यहां पर पूछा जाएगा, वही हिंदी जीके, यही सारी चीजें आपको यहां पर पूछा जाएगा। तो बिल्कुल भी डरना कहीं नहीं है। चलिए अब यहां पर एक एक प्रश्न को टैकल करते हैं जो प्रश्न हमारा था। तो अब तक हमारा क्या हुआ, हमने ये देखा कि क्या CTET पास करना होगा, तो बिल्कुल पास करना होगा, और पूरी प्रोसेस भी हमने बहुत अच्छे तरीके से आपको शुरुआत से यहां पर बताने का प्रयास किया, ठीक है। अब देखो जो लोग भी बीएड सेकेंड ईयर में हो या बीएड फर्स्ट ईयर में हो, तो CTET अब जो कोई भी भर सकता है, तो आप CTET जल्दी से भर लीजिए। और अभी जो जुलाई वाली है उस CTET की आप तैयारी कीजिए, या नहीं कर सकते हो तो दिसंबर वाली जरूर भर देना, क्योंकि आने वाली जो वैकेंसी है ये आपका मिस नहीं होना चाहिए। जब तक CTET नहीं रहेगा तो शायद आप बिल्कुल नहीं भर पाओगे वहां पर, ठीक है। तो CTET पास होना चाहिए, इस प्रश्न बहुत अच्छे से मिल गया। हाँ गुरुजी CTET तो हमें बिल्कुल पास होना चाहिए। चलिए इसके आगे का हम लोग प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न था कि फॉर्म कब आएगी। देखिए फॉर्म कब आएगी इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि सैलरी कितना होगा, ठीक है, इसको समझ लेते हैं। वीडियो मैं लंबा कर रहा हूं जानबूझ के, क्योंकि मैं एक ही वीडियो में सारे प्रश्नों का जवाब दे रहा हूं। देखो ये बिल्कुल न्यूज निकल करके आई है और आपकी ये जो है जल्द ही सारी चीजें निकल के आने वाली है। लिखित परीक्षा से नियुक्ति शिक्षकों की होगी और 25 से बत्तीस हजार तक मूल वेतन मिलेगा। मैं पूरा न्यूज नहीं पढ़ने वाला हूं, बस इतना बता देता हूं, अगर आप पांचवी कक्षा तक पढ़ाओगे तो कुल वेतन सैंतीस हजार पांच सौ मिलेगा, है ना। छठी छठी से आठवीं तक के लिए इकतालीस हजार आठ सौ के आसपास, नौवीं के लिए जो अगर आप पढ़ाते हो तो समथिंग चालीस, हजार के आसपास यहां पर है, मैं एक सेकंड देख लेता हूं यहां पर, हाँ छियालीस हजार के आसपास है। और ग्यारहवीं बारहवीं के लिए अगर आप पढ़ाते हो ग्यारहवीं बारहवीं के लिए तो आपको सैंतालीस हजार सात सौ बीस जो है यहां पर वेतन मिलेगा। तो ये सारी चीजें हैं। अब देखो यहां पर मूल वेतन के अलावा बयालीस प्रतिशत महंगाई भत्ता यानी एक हजार रुपए चिकित्सा भत्ता और शहरी आवास भत्ता भी दिया। जितना भी तरह का बिहार सरकार के कर्मचारी को भत्ता मिलता है वो सारी भत्ताएं जो है आपको यहां पर देखने को मिलेगी। अगर मैं दो चार लाइनें अगर आप पढ़ना चाहते हो तो यहां पर मैं पढ़ करके सुना देता हूं। बिहार की नई शिक्षक नियमावली के आधार पर बिहार लोक सेवा आयोग की प्रस्तावित लिखित परीक्षा से चुने जाने वाले विद्यालय अध्यापकों का मूल वेतन तय हो गया है। और ये वैकेंसी कब आएगी ये सारी चीजें भी यहां पर देखते हैं। देखिए कितना सीट खाली है, सरकार पर पड़ेगा यह बोझ है ना, ये बोझ वगैरह के बारे में है। विद्यालय में अध्यापक जो सृजित पद है, कक्षा एक से पांच तक के लिए पचासी हजार पद खाली है, छह से आठ के लिए सत्रह हजार, नौ से दस के लिए तैंतीस हजार और ग्यारह से बारह के लिए लगभग सत्तावन हजार छह सौ अठारह पद खाली है। हमें तो एक पद चाहिए गुरुजी, इतना पद हम जान के क्या करेंगे, बहुत बड़ी वैकेंसी है, बस इतना। ये हमारे एग्जाम में नहीं पूछेगा कि कितना पद आने वाला है, हमें तो बस एक चाहिए, एक चाहिए, ठीक है। अब सवाल देखिए, कुछ और प्रश्न आपके थे उसको भी देख लेते हैं। इसका, इसका अगला प्रश्न था कि फॉर्म कब आएगा गुरुजी, फॉर्म कब आएगा। तो देखिए फॉर्म की जहां तक आप बात कर रहे हो ना, देखो फॉर्म कब तक आएगी आपकी। देखो बहुत फॉर्म की बहुत तेजी से काम हो रहा है, बहुत तेजी से काम हो रहा है। आप देखो अगले तीन महीने के अंदर में आपका फॉर्म आएगा, अगले तीन महीने में, ठीक है। तीन महीना बहुत हो गया, तीन महीने में आपकी फॉर्म आ रही है, यानी अभी हो रही है आपकी क्या, मई चल रही है, है ना, मई चल रही है, जून जुलाई अगस्त, तो अगस्त तक कितना भी लेट होगा तो अगस्त एंड तक जो है फॉर्म आ जाएगी। और अगस्त के बाद रखो सितंबर अक्टूबर नवंबर तक आपकी एग्जामिनेशन हो जाएगी, नवंबर तक एग्जाम हो जाएगा, नवंबर तक जो है एग्जाम हो जाएगा। तो आराम से अभी छह सात आठ महीने का समय है, आप लोग तैयारी कीजिए, है ना। दूसरा है कि कौन कौन दे सकता है एग्जाम, मैंने बता दिया कौन कौन दे सकता है। हर वो इंसान जिन्होंने क्या किया है, ट्वेल्थ पास किया है, डीएलएड कर रखा है, या फिर आप चार वर्ष बीएड कर रखा है या दो वर्ष बीएड कर रखा है, इसके साथ साथ अगर आपने CTET पास कर रखा है तो आसानी से जो है आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो, ठीक है। अभी देखो बीपीएससी टीईटी का फॉर्म फिलअप करने के लिए ग्रेजुएशन में कितना परसेंट होना चाहिए, बेवकूफी वाला सवाल आप नहीं पूछेंगे क्योंकि पहले ही आपका बीएड पास करा लिया चुका है, पचास प्रतिशत नंबर पर आपकी एडमिशन हो चुकी है बीएड में। यहां पर आपका नंबर मायने नहीं रखेगा कि आपने कितना लाया नहीं लाया, बस पास होना चाहिए CTET वगैरह में और आपकी बीएड वगैरह होनी चाहिए। एग्जाम पैटर्न और सिलेबस क्या होगा गुरुजी, इसको भी देख लेते हैं। एग्जाम पैटर्न देखिए, एग्जाम पैटर्न जो है जितने सारे टीचर्स बता रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मैं बुरा नहीं कहूंगा, लेकिन अभी कोई फिक्स एग्जाम पैटर्न नहीं आया है। तो न्यू एग्जाम पैटर्न आएगा आपका, न्यू एग्जाम पैटर्न होगा, न्यू एग्जाम पैटर्न होगा और यकीन मानो बहुत अच्छा एग्जाम पैटर्न आएगा, सिलेबस आएगी और बहुत अच्छी सिलेबस होगी। जो भी होगी हम लोग दिल से मिल करके तैयारी करेंगे, दिल से हम और आप मिल करके साथ में तैयारी करेंगे और बहुत बढ़िया रिजल्ट लेकर के आएंगे। इस बार का जो इतनी बड़ी वैकेंसी है इसको खोने नहीं देंगे, इसको हम लोग हर हाल में हासिल करके रहेंगे।
अब देखिए यहां पर देखिए कैसे आप फ्री टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हो और टीचर के लिए जितनी सारी पीडीएफ होगी, स्टडी मटेरियल होगी, न्यूज होगी, वो सब हम एक जगह आपको देते रहेंगे। और शाम में हम क्लास अनाउंस करने के लिए जा रहे हैं अगले एक से दो वीक के अंदर में, यानी दस दिनों के अंदर में, विद इन टेन डेज निरंतर क्लास शाम में हमारी स्टार्ट हो जाएगी। उससे पहले भी हम स्टार्ट कर सकते हैं। आपको टेलीग्राम ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है, T E L E G R A M लिखोगे टेलीग्राम मिल जाएगा। सारी सेटिंग करने के बाद आपको टेलीग्राम में सर्च करना है बीपीएससी टीईटी 2023 लिखोगे ना गुरुजी क्या लिखना है आपको, लिखना है यहां पर बीपीएससी टीईटी 2023, इकलौता पूरे विश्व में हमारा ग्रुप मिलेगा। ये ग्रुप का नाम होगा आपको बिहार 7th phase BPSC TET 2023 और यहां पर छोटी सी हमारी तस्वीर होगी और यहां बोल्ड अक्षर में आपको येलो में टीटी दिखाई देगा, बीपीएससी टीटी। इस वाले ग्रुप को जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए और इसके लिंक को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, ठीक है। यहीं पर आपकी संपूर्ण क्लासेस जो है चलनी शुरू होगी, ठीक है। तो I hope कि आपको ये मजा आया होगा। आप बताइए कि आपको कैसा लगा, जो आपके जितने सारे प्रश्न थे और जितनी सारी मिथ थी वो सारी चीजों को हमने दूर किया। अगर आपके कुछ भी डाउट्स और होंगे इस एग्जाम को लेकर के तो आप कमेंट में लिखिएगा, अगली वीडियो आपके कमेंट के ऊपर बनाएंगे। और अपने दोस्तों में ये जो है जरूर शेयर कीजिएगा और जो हमारा ग्रुप था ना इसको जल्दी से आप सभी लोग ज्वाइन कर लीजिए, बीपीएससी टीईटी 2023 लिख करके। Thank you so much, bye bye.